तो फ्रेंड्स विजय नेगर में मैंने पूरे तीन दिन बिताए और इन तीन दिनों में काफी लोकल साइट सिंग की मुझे आसाम राइफल्स ने एक इवेंट में बुलाया उन्होंने स्कूल के बच्चों के लिए स्पोर्ट से इवेंट और्गनाइज किया था तो मैं वहाँ पे गया था और उन्होंने मेरी काफी महमन नावजी की क्योंकि पूरे गाउं में मैं आके लाइट टुरिस्ट था और काफी मुझे को अच्छा सपोर्ट मिला समराइफल्स है और यह खुबसूरत सा ब्रिज कनेट करता हुआ इस छोटी सी बस्ती को में रोड से जो वीजनेगर के तरफ जाती है वीजनेगर टुकांदी ग्राम पूरे म्याउट वीजनेगर ले रोड पर यही एक सडक मिलती है जो 20 किलोमेटर की एक गांदी ग्राम से वीजनेगर बाकी पूरा फॉरेस्ट रहल है इस ब्रिज पर जाके हम लोग शूट ले लेंगे एक हैंगर बीज पर वॉक करने के एक्सपिरियंस थोड़ा सा थ्रिलिंग होता है वहाँ पर दूर हर्वेस्ट ही हो रही है जैसा मैंने लोगबल से सुना यहाँ पर राइस और ब्लैक काड़मम मसला इलैची के दोनों की खेती है मसला इलैची की खेती तो जंगलों में होती है और चावल की खेती गाउ के नजदीड और वहाँ स्कूल, स्कूल के बच्चे तो वहां तक जाने का रास दोने का बाइक से गावालेने कहा है रास को है इस हैंगंग बीस ने जा सकते हैं जोंते हैं और जूलते हैं बीज पे एक प्लिख वीडियो बनाएंगे काफी जूलता है हो नज़रा कभी गुक्सुरत है बैतावा पानी छोड़ता सा गाओ तो आपे शायद अच फुटबॉल मैच रहे है बैतावा पुटबॉल मैच पुटबॉल मैच रहे है बैतावा पुटबॉल मैच रहे है बैतावा पुटबॉल मैच रहे है बैतावा पुटबॉल मैच रहे है लुटबॉल मैच एमक दोटबॉल मैच रहे abunde यह का पलाम प्रोप्ट प्रफश प्रोप्ट करता है चलो जैसे तेसे जूलतावा ब्रिज मस सा क्रॉस किया है हमने तो यह वीजेना करवले रास्ते से जो हैंगिंग ब्रिज था उसके साइड से मैं आया इस गाव में गाव का नाम है टूहट और मुलाकत हुई अमन भाही सबसे गुर्खा है यह जो बसती है गुर्खा निपड़ी लोगों की बसती है और इनोंने इनका प्यारा सा घर बहुत खुबसूरत घर है प्यारा सा घर पोदे लागा है पेड लागा है तो मुझको घर में बुलाया उनने मतलब पानी अगर पलाया चाय पानी तो काफी अच्छा लगा मुझे अच्छे से बात की आने का रास्ता अतना असन नहीं है टौहट गाऊ तक बर जो भी भाहिषा लोग आएंगे विजय नकर उनको यह जुरुर विजिट करना सी टौहट गाऊ में दुरका पफुशा होती है और काफी जोरु शुक्षा होती है दुरका पुशा अब चल रही है अमन भाई थेंक्यू आपने इतना समवन किया बुलाया घर पर अच्छा लागा आप से मिलके और आपके फैमिली से मिलके ठीक है अब आगे चलते हैं नमस्कार और यह टूहट गाउं में का प्यारा सा स्कूल बहुत प्यारा सा है प्राइमरी स्कूल है टूहट ऐसे दूर के बस्ती में स्कूल है तो ताकि बच्चा बच्चे शिक्षा ले सके लोकेशन काफी खुपसूरत है और वो रही अपनी रानी वाशिंग्धों नहीं हो पाई रानी की चेन टाइट हो पाई बादला चुके बारिश हलकी हलकी बारिश हो रही है यहाँ पे आम मोस में धूप च्छाओ का खेल और बारिश क्यों मन भई रोज काई यह है यह आदी ठंडा का सीजन आ गिया आदी प्राब बराब देगा पाहड में बराब दिने से फिर मोसम आच्छा हो जाएगा यहाँ हूए यह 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 कि विंटर में आ सकते हैं आपर अच्छा रहेगे हैं जो कि आपर और दूप चाओ खेल बड़ा प्यारा सा अंधु है गाओं में दुर्गापचो का माहूल है जैसे कि म्यूजिक सुन रहे हैं आप और एक टूहट गाव में का शिव मंदिर और दुर्गा मंदिर दुर्गा पुजा और माहूल है काफी खुशुरत मंदिर है और दुर्गा पुजा के मौके पर फुटबॉल मैच भी और गनेस की गई है लड़किया भी खिल देए फुटबॉल मैच लुटने मौका कुमरे एक रूप के है जगदंबे रूप अने को सरे शार यह थार बाहो तुम् मछ्मी माहो तुम् नहीं के काली हो विलों के रुगा जहीं पुर्णाओरा बाष्ट पूरा विजय नगर के आसपस पड़ोस वाली जो बस दिया है वो विजिट की लोगों से बाते की हलकी फुलकी ट्रेकिंग की और नदिया क्रॉस की और दिन काफी अच्छा स्पेंट किया लोकल इवेंट में भी हमने पाइटिसिपेट किया तो काफी अच्छा फील हुआ अट देंड अप्ट डेंग झाल झाल और यह रहा पहाड़ेओं की बीच बसा हुआ प्यारा सा विजिनवर गाव काफी कुपसूरत गाव है सुबह का सीन्थ देखते ही बनता है तो इस पहाड़े की पीछे जो पहाड़े में दिख रही है उस पहाड़े की पीछे जो दिखने राए रिया आपर बर्मा स्टाट होता है यह सारी उची पहाड़े की पीछे से बर्मा है तीनों तरफ से और यह रोड खतम होती है जो यलो हाउस टाइब दिख रहा है वो लोक और इन पहाड़ियों की पीछे बर्मा है और इन पहाड़ियों की पीछे बर्मा है और पहाड़ियों पे जंगलों में लोकल लोग ब्लाक काड़ों हमकी फार्मिंग गरता है जंगल में खेलती है बच्चे यहां पर आर्मे की भी कोई बाय रोड मौवमेंट है जो भी होता है आर अ मौवमेंट ही होती है तो विज्जे नगट की बिच में कोई आरमे नहीं चलता है सब्सक्राइब है इनको कि शाम के सिर्फ चारी बचे बजे है और अंदेरा होने को आया है यहां पर तो पाच बजे एकदम घुप सा अंदेरा हो जाता है और दिम जल्दी शुरू हो जाता है गावालों की भैसे, बफिलोज, होरसे, खचर, सारे